सो गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Flipkart Big Billion Days में ऐसे कौन से पांच TWS है जो आप लोग को Under 1500 काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी तो प्रोवाइड करती है। इसी के साथ साथ इन सब में आप लोगों को काफ़ी बढ़िया बिल्ड क्वालिटी एंड इसके अलावा ऑडियो क्वालिटी भी यहाँ पर आपको काफ़ी ज़बरदस्त मिलने वाली है। और सिर्फ इतना ही नहीं, इनमें से कुछ में आप लोगों को डुअल पेयरिंग का सपोर्ट मिल जाएगा। इसके अलावा ANC वाले फीचर्स भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगे कुछ TWS में। उसके लिए आप लोगों को वीडियो में एंड तक बने रहना होगा, तभी आप लोग डिसाइड कर पाओगे कौन सा TWS आप लोग को बाय करना चाहिए। सभी के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल रखे हैं, जिसमें भी आप लोग इंटरेस्टेड रहना जाके चेकआउट कर सकते हो। और इनके अलावा और भी जो Best TWS है Under 1000, 2000, 2500, उन सब के भी लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उनको भी जाओ तो जाके चेकआउट कर सकते हो। तो चलते हैं फटाफट करते हैं वीडियो को स्टार्ट। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर देना और ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो स्टार्ट करते हैं अपने फिफ्थ नंबर ईयरबड से, जो कि आते हैं रेडमी की तरफ से आने वाले Redmi Buds 5A। जी हाँ, यहाँ पर आप लोगों को काफी बढ़िया लुक एंड डिजाइन तो मिलता ही है, जिसमें आप लोगों को मिलता है ट्वेल्व एम एम के ड्राइवर्स। इसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोग को फाइव पॉइंट फोर का ब्लूटूथ वर्जन भी प्रोवाइड किया गया है। बाकी यहाँ पर ना आप लोग को थर्टी आवर्स का प्लेबैक टाइम मिलने वाला है। ईयरबड्स I P sixty four को सपोर्ट करता है, ट्वेंटी फाइव डी बी का ANC का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर आप लोगों को साउंड क्वालिटी भी काफी ठीक ठाक मिल जाती है, मतलब एक डिसेंट साउंड क्वालिटी आपको प्रोवाइड की गई है इस बर्ड्स के अंदर। वहीं बात करें बैटरी लाइफ की तो फोर फोर्टी एम एच की बैटरी प्रोवाइड की गई है इसके अंदर। तो ईयरबड्स को आप लोग ना पाँच से छह घंटे आराम से यूज कर सकते हो, इतना बैटरी बैकअप दे देता है ये। और इसी के साथ यहाँ पर आपको सिक्सटी एम एच का लो लेटेंसी भी मिल जाता है। बाकी आप लोग ना नॉर्मली गेमिंग तो कर सकते हो, बहुत हाई लेवल का गेमिंग यहाँ पर आप लोग नहीं कर पाओगे। बाकी साउंड क्वालिटी इसकी डिसेंट है, मैंने आप लोग को ऑलरेडी बता दिया है। फोर्थ नंबर पे आते हैं बोट की तरफ से आने वाले बोट एयरडॉप सुप्रीम, जिसको मैं ऑलरेडी दो महीने से यूज भी कर रहा हूँ। तो इसके फीचर्स की बात करें तो ये आते हैं 5.4 ब्लूटूथ वर्जन के साथ, साथ ही साथ ये I P X four rating को सपोर्ट करता है। इसके अलावा यहाँ पर आप लोग को टेन एम के ड्राइवर्स भी मिल जाते हैं, जो कि कान में काफी कंफर्टेबल फिट हो जाते हैं और आप लोगों को ज्यादा इरिटेशन नहीं होती है। इसके अलावा ना यहाँ पर काफी सारे ऐसे फीचर्स मिलते हैं जो कि इस बजट में बहुत ही कम ईयरबड्स में देखने को मिलेंगे आप लोगों को। यहाँ पर आप लोगों को मिलता है डुअल पेयरिंग का सपोर्ट, मतलब आप लोग अपने फोन से या फिर लैपटॉप से दोनों से एक बार में कनेक्ट कर सकते हो इस ईयरबड्स को। और साथ ही साथ इन ईयर डिटेक्शन का भी फीचर्स देखने को मिल जाता है, जो कि इस प्राइस सेगमेंट में बहुत ही कम ईयरबड्स में देखने को मिलता है। और यहाँ पर आप लोगों को बीस्ट मोड भी प्रोवाइड किया गया है। बाकी बात करें इसके Calling Quality की तो वो भी काफी जबरदस्त है, मतलब कि आप लोग यहाँ पर सीमलेस कॉलिंग कर सकते हो, काफी जबरदस्त एक्सपीरियंस रहने वाला है। और सिर्फ इतना ही नहीं, सिक्सटी फाइव एम एस की लो लेटेंसी को भी सपोर्ट करता है। नॉर्मली गेमिंग आप लोग कर सकते हो। बैटरी बैकअप की बात करें तो यहाँ पर आप लोग को फिफ्टी आवर्स का प्लेबैक टाइम मिल जाता है और ये फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। टेन मिनट्स चार्ज करने पे यहाँ पर आपको वन फिफ्टी मिनट्स का प्लेबैक टाइम मिल जाता है। और इसके साउंड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर आप लोग को भर भर के बेस मिलने वाला है, मतलब अगर आप लोग बेस लवर हो ना तो ये आप लोगों के लिए काफी बढ़िया ऑप्शन बन जाता है। मतलब काफी जबरदस्त बैलेंस आप लोग को साउंड के अंदर देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर आप लोग इसको भी चूज कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है। नेक्स्ट TWS की बात करें जो कि अगेन आते हैं बोट की तरफ से आने वाले बोट निर्वाणा ION।
यहाँ पर भी आप लोगों को Under 1500 काफी वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट मिलने वाला है, जहाँ पर आप लोगों को काफी बढ़िया प्रीमियम लुक देखने को मिल जाता है। इसी के साथ साथ बात करते हैं इसके फीचर्स के बारे में, तो इस ईयरबड्स के अंदर आप लोग को 120 आवर्स का प्लेबैक टाइम मिल जाता है, जो कि बहुत ही ज्यादा होते हैं। साथ ही साथ ये IPX4 rating को सपोर्ट करता है और सिर्फ इतना ही नहीं, डुअल पेयरिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग एक टाइम पे अपने फोन को और लैपटॉप को दोनों को कनेक्ट कर सकते हो। साथ ही बात करें साउंड क्वालिटी के बारे में, तो ये भी काफी ज्यादा बैलेंस आप लोग को मिलने वाला है। साउंड, वोकल्स, ये सब कुछ आपको काफी बढ़िया बैलेंस मिल जाते हैं। 60 ms की लो लेटेंसी मिल जाती है। इसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोग को ENX technology का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और सिर्फ इतना ही नहीं, बीस्ट मोड भी यहाँ पर आप लोग को मिल जाता है। तो ये ईयरबड्स भी आप लोग चूज कर सकते हो। सबके ही लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिए हैं। अब बात करते हैं सेकंड नंबर ईयरबड्स के बारे में, जो कि आते हैं रियलमी की तरफ से आने वाले Realme Buds T110। जी हाँ, ये ईयरबड्स सेकंड नंबर को ही डिजर्व करती है, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को काफी जबरदस्त बिल्ड क्वालिटी, इसी के साथ साथ इसकी जो साउंड क्वालिटी है ना वो काफी तबाही है यार। इस वीडियो में मैंने जितने भी ईयरबड्स के बारे में आप लोगों को बताया ना, इन सब में से काफी बढ़िया साउंड क्वालिटी आपको इसके अंदर ही देखने को मिलने वाली है। फीचर्स थोड़े से कम है, लेकिन साउंड के हिसाब से ना ये ईयरबड्स काफी बढ़िया है। बाकी इसके फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आप लोग को 10 mm के ड्राइवर्स मिलते हैं, 5.4 ब्लूटूथ वर्जन प्रोवाइड किया गया, 38 आवर्स का प्लेबैक टाइम मिल जाता है। इसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोग को IPX5 की रेटिंग प्रोवाइड की गई है, तो आप लोग को स्वेटिंग वगैरह से कोई दिक्कत नहीं आएगी, इसको पहन के आप लोग वर्कआउट वगैरह भी कर सकते हो। और ऑफकोर्स यहाँ पर आप लोग को गेमिंग मोड भी प्रोवाइड किया गया विद 80 ms लो लेटेंसी और इसका लुक एंड डिजाइन भी काफी ज्यादा प्रीमियम देखने में लगता है। आप लोग देखकर ये नहीं कह सकते कि ये ईयरबड्स आप लोग को पंद्रह सौ रुपए के अंदर मिलने वाले हैं। बाकी ये फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है, 10 मिनट चार्ज करने पे आपको 120 मिनट्स का प्लेबैक टाइम दे देता है। इसी के साथ साथ इसकी साउंड क्वालिटी मैंने आप लोग को ऑलरेडी बता दी है, काफी जबरदस्त है यार। इस TWS के अंदर ना आप लोग को सारी चीजें बैलेंस देखने को मिलने वाली है। लुक वाइज काफी प्रीमियम है, साउंड वाइज काफी जबरदस्त है, बेस भी यहाँ पर आपको काफी बढ़िया मिलने वाला है, मतलब काफी बैलेंस मिल जाता है। तो अगर आप लोग Under 1500 कोई जबरदस्त साउंड क्वालिटी वाले ईयरबड्स ढूंढ रहे थे ना, तो ये आप लोगों के लिए काफी बढ़िया ऑप्शन रहने वाला है। अब बात करते हैं नंबर वन ईयरबड्स की, जो कि आते हैं ओप्पो की तरफ से आने वाले ओप्पो एनको बड्स 2। ये सबका ऑल टाइम फेवरेट रहा है यार, क्योंकि ये Under 2000 लॉन्च हुआ था, बट अभी आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ चौदह सौ रुपए का देखने को मिल जाएगा फ्लिपकार्ट के ऊपर, जिसके अंदर आप लोगों को साउंड क्वालिटी काफी जबरदस्त तो मिलती है, इसी के साथ साथ इसका लुक एंड डिजाइन भी काफी प्रीमियम और जबरदस्त देखने में लगता है। इसके फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को 10 mm के ड्राइवर्स मिल जाते हैं, IPX4 की रेटिंग प्रोवाइड की गई है, 5.2 ब्लूटूथ वर्जन को सपोर्ट करता है ये, और इसी के साथ साथ डॉल्बी एटमॉस का भी फीचर्स यहाँ पर आप लोगों को मिल जाता है, जो कि इस प्राइस में काफी कम ईयरबड्स में मिलते हैं। बाकी बैटरी लाइफ की बात करें तो यहाँ पर आपको 28 आवर्स का प्लेबैक टाइम मिल जाता है, फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है ये, 10 मिनट्स चार्ज करने पे आपको 1 आवर्स का प्लेबैक टाइम दे देता है। बाकी हाँ, इसका लुक एंड डिजाइन तो काफी प्रीमियम है और यहाँ पर आप लोगों को गेमिंग मोड भी प्रोवाइड किया गया विद 80 ms लो लेटेंसी। तो आप लोग इस ईयरबड्स को जरूर चेकआउट कर लेना यार। अगर आप लोग चौदह सौ रुपए के अंदर कोई बढ़िया सा TWS ढूंढ रहे हो ना, तो ये काफी बढ़िया ऑप्शन रहने वाला आप लोगों के लिए, क्योंकि अभी ऑफर में आपको चौदह सौ रुपए का तो मिल रहा है, बट बाद में इसका प्राइस बढ़ जाए वो मैं आप लोगों को गारंटी नहीं दे सकता। तो यार यही थे वो सारे ईयरबड्स जो कि आप लोगों को मैंने Under 1500 बताए।
ये सभी ईयरबड्स अपने अपने प्राइस को जस्टिफाई कर रहे हैं। और ऐसा भी नहीं है कि ऑफर के बाद ये ईयरबड्स आप लोग को बहुत ज़्यादा महंगे मिलेंगे। ऑफर के बाद भी ये सारे ईयरबड्स आप लोग को पंद्रह सोलह सौ रुपये के अंदर ही देखने को मिलने वाले हैं। अभी ईयरबड्स आप लोग को कोई बारह सौ कोई तेरह सौ को मिल जाएगा। सबके ही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मैंने प्रोवाइड कर दिया, जाके चेकआउट कर सकते हो। सो बस यार आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो जरा से भी यूजफुल लगी हो फटाफट वीडियो को लाइक कर देना, चैनल के ऊपर नहीं हो सब्सक्राइब करके जाना। मैं मिलता हूँ आप लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।